नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज की हिंदी कार्यपत्रिका हमारे सामने है। कार्यपत्रिका संख्या है एक सौ उनतीस। चलिए जल्दी से इसको पढ़ के खत्म कर लेते हैं। वचन। बच्चों, इस चित्र को ध्यान से देखिए। क्या आप इस चित्र में फूल, झूला, तितलियाँ, बतखें, गेंद तथा लड़कों की संख्या को ध्यान में रखते हुए नीचे दी गई तालिका पूरी कर सकते हैं? यानी कि इनकी संख्या देखनी है कि भाई एक है या एक से ज़्यादा है तो वो उनको यहाँ पर हमें लिखना है। अगर एक है तो ऐसे लिखना है, एक, एक से ज़्यादा है तो क्या लिखते हैं हम? जैसे झूला, दो झूले होते, तीन झूले होते तो हम झूले लिखते, झूले। फूल हैं तो दो फूलों को और तीन फूलों तो फूलों लिखते हैं हम। तितलियाँ, तितली है, एक तितली है तो एक तितली, एक से ज़्यादा है तो तितलियाँ लिखते। अब गेंद है, एक से ज़्यादा है तो गेंदे लिखते। और लड़का का हम क्या लिखते हैं? लड़के। और बत्तख का बत्तखें। तो चलिए इनको लिख लेते हैं। तो पहला शब्द है झूला। अब हम चित्र में देख रहे हैं कि एक ही झूला है, यानी कि हम इसको एक वाली जगह पे लिखेंगे झूला। अब आती है बारी फूल। फूल तो यहाँ पे बहुत सारे हैं तो उसको एक से ज़्यादा वाली जगह लिखेंगे हम। अगला है तितली, ये रही तितलियाँ, तो तितलियाँ हम एक से ज़्यादा में लिख देंगे। अगला शब्द आता है गेंद। एक गेंद है बच्चों के पास, एक ही गेंद है तो यहाँ पे हमने एक वाली जगह लिख दिया। अब लड़के यहाँ पे दो है तो लड़का शब्द के लिए लड़के शब्द हमने एक से ज़्यादा में लिख दिया। बत्तख जो है, अब बत्तखें हैं यहाँ तो यहाँ हम देख रहे हैं एक से ज़्यादा बत्तखें हैं तो एक से ज़्यादा वाली जगह हमने बत्तखें लिख दिया। तो शब्द के जिस रूप से, यानी कि शब्द का वह रूप जिस रूप से उसके एक या एक से अधिक होने का पता चले, जैसे तितलियाँ, एक होती तो तितली लिखा जाता, अब यहाँ तितलियाँ लिखा है, यानी कि हमें पता लग गया कि वो एक से अधिक है। तो शब्द का वह रूप जिससे हमें एक या एक से अधिक होने का पता चले, उस शब्द के रूप को हम वचन कहते हैं। और ये दो प्रकार के होते हैं, एक एक वचन और एक रह गया बहुवचन। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के एक होने की जानकारी मिले तो वे एक वचन शब्द हैं। जैसे कि लड़की, झूला हम इस चित्र में देख रहे हैं एक ही है, तो लड़की और झूला यहाँ पर एक वचन शब्द हो जाएँगे। जिन शब्दों से एक से अधिक वस्तु, व्यक्ति या स्थान की जानकारी मिले उन्हें बहुवचन कहते हैं, जैसे कि तितलियाँ, बत्तखें, लड़के आदि, यानी कि इसके अलावा भी और हो सकते हैं।
तो चलिए प्रश्न एक देखते हैं। बच्चों, आपने पाठ थप रोटी थप दाल में भी तो कुछ ऐसे ही शब्द पढ़े थे, जैसे बड़ी बढ़िया, पंक्ति पंक्तियाँ। तो आइए नीचे बनी तालिका में से एक एक शब्द चुनकर एक वचन और बहुवचन शब्द के जोड़े बनाएँ। जैसे ये जोड़ा बना हुआ है ना, बड़ी और बढ़िया, ये दो शब्दों का एक जोड़ा बना हुआ है। ऐसे ही ये जो नीचे हमें तालिका दे रखी है, इनमें से हम शब्दों को छांट कर एक वचन और बहुवचन के रूप में उनके जोड़े बना देंगे। तो जैसे देखते हैं, रोटी रोटियाँ, तो एक जोड़ा तो आप यहाँ लिखेंगे, रोटी रोटियाँ, ये रहा रोटियाँ और ये रही रोटी। दूसरा देखते हैं, सहेली सहेलियाँ, तो ये हो जाएगा हमारा दूसरा जोड़ा। तो एक शब्द आप सहेली यहाँ लिखेंगे, ये रहा, और सहेलियाँ यहाँ पे लिख देंगे। बिल्ली यहाँ पे लिखेंगे और बिल्लियाँ यहाँ लिख देंगे। बच्चा यहाँ लिखेंगे और बच्चे यहाँ लिखेंगे। हो गया हमारा प्रश्न। प्रश्न दो देखते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में आए गहरे काले शब्दों के वचन बदलकर वाक्य को दोबारा लिखिए। यानी कि ये जो गहरे काले रंग में लिखा है शब्द, इसका वचन बदलना है और वाक्य को फिर दोबारा लिखना है। तो चलिए देखते हैं। आसमान में तारे चमक रहे हैं, यानी कि तारा एक तारा नहीं है, एक से ज़्यादा है। दो ही तो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। अब ये बहुवचन में है तो हमने इसका वचन बदलना है, तो हम एक वचन में करेंगे इसको। आसमान में तारा चमक रहा है, हम क्या वाक्य लिखेंगे? आसमान में तारा चमक रहा है। दूसरा वाक्य देखते हैं, मछली पानी में तैर रही है। अब यहाँ पे ये जो शब्द है, इस शब्द का हमें वचन बदलना है। ये शब्द कौन सा है? एक वचन में है ये शब्द, तो इसको बहुवचन कर देना है। तो हम क्या लिखेंगे? मछलियाँ पानी में तैर रही हैं। एक तो है और फिर यहाँ पे बिंदी आ जाएगी, इस बात का ध्यान रखना। जैसे ये बिंदी आ रखी है यहाँ पे बहुवचन में, ऐसे ही जब आप वाक्य लिखेंगे मछलियाँ, मछलियाँ कैसे लिखना है? ऐसे लिखना है मछलियाँ, मछलियाँ पानी में तैर रही हैं, हैं ऐसे लिखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, नीचे लिखे शब्द अनेक को दर्शा रहे हैं, क्या आप इनके लिए एक वचन शब्द बता सकते हैं? यानी कि जैसे गुड़िया, तो बहुत सारी गुड़िया हैं, तो एक, एक वचन का शब्द क्या हो जाएगा इसका? गुड़िया। और मेजे, एक वचन का शब्द हो जाएगा इसका मेज। कक्षाएँ, एक वचन का शब्द हो जाएगा कक्षा। कुर्सियाँ, एक वचन का शब्द हो जाएगा कुर्सी।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।